दोस्तों, इस एग्जांपल में हमने यहाँ पर देखो एम्प्लॉई के नेम तो लिख दिए हैं, बाद में हमें पता चला कि एम्प्लॉई नेम के आगे हमें आगे सीए भी लिखना है, जैसे सीए सलमान खान। तो अब हमें इसको कैसे ऐड करना है, तो इसका सिंपल तरीका है। तो आपको सिंपल यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ करना है इक्वल टू Concatenate, उसके बाद ब्रैकेट लगाना है। फिर आप क्या चाहते हो टेक्स्ट वन में आप चाहते हो सीए, तो आपको डबल कोट यूज़ करना है, सीए करना है। इसके बाद स्पेस के लिए स्पेस बार दबाना है और डबल कोट से क्लोज करना है, फिर कॉमा, फिर टेक्स्ट, और यहाँ ब्रैकेट क्लोज करोगे तो आप देखोगे आपके नाम के आगे सीए लिख दिया। अब इस फॉर्मूले को कॉपी करो और दोबारा है यहाँ तक, तो हम इसको यहाँ तक पेस्ट कर देते हैं। तो आप देखोगे हर नाम के आगे सीए लिख दिया है। और अगर चाहते हो कि इसके आगे आ जाए डाटा, तो इसके भी सिंपल तरीका आपको सबको सिलेक्ट करना है, कॉपी करना है और यहाँ पर आप इसको पेस्ट करोगे स्पेशल तरीके से। उसके लिए शॉर्ट की होती है ऑल्ट एच वी एस। आपको सिंपल यहाँ पर।